रादे रादे एवरिवन, रादे कृष्णा चैनल में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ, कुछ लोगों का मेरे पास कमेंट आया, क्या नास्ता करने के बाद मैं लड़ुगोपाल की सेवा कर सकते हैं, हम सुभा जल्दी नहीं उठ पाते हैं, तो लड़ुगोपाल की सेव कैसे करें, देखिए, ग्रस्त जीवन में घर परिवार में रहते हुए सभी लोग भक्ति करना चाहते हैं, लेकिन काफी वार ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, जो अधिकतर लोगों को सही रास्ता ना होने के कारण होती है, और उसकी बज़ा से जो ग्रस्त जीवन में घर परि लडुगोपाल की सेवा हो, या किसी भी भगवान की पूजा सेवा हो, भक्ति हो, सभी पीछे चूट जाती हैं, जो लोगों की मन में डर होता है, बहुत अधिक होता है, और पहले इस्थान पर इस डर को प्रधानता मिल जाती है, और काफी सारे लोगों से आपने काफी सार नियम सुने होंगे लड़ुगोपाल की सेवा को लेकर या फिर किसी भी भगवान की पूजा को लेकर कि सुबह हमें जल्दी उठना चाहिए और उनकी लड़ुगोपाल की जो हम सेवा करते हैं वो सारी सेवाएं हमें समय पर देनी चाहिए समय पर उनको इसनान कराना चाहिए चाहे घर में कोई भी कितनी भी प्रॉब्लम हो लेकिन लड़गोपाल की सेवा या भगवान की पूजा जो है हमें रोकनी नहीं है हर परिस्तिती में उनकी सेवा टाइम पर ही करनी है पूजा हमें टाइम पर ही करनी है तो ऐसे बहुत सारे लोग आपको मिल जाएंगे ये सारी जो सीख आपको देते होंगे सुवे ब्रह्म महूरत में ही आपको उठना है, सुवे इसनान जल्दी करना है, घर की साप सफाई करनी है उसके बाद में आपको पूजा अर्चना करनी है और उससे पहले आपको कुछ भी नहीं खाना है ना तो नास्ता करना है, ना ही जल पीना है, ना ही चाय पीनी है, ऐसा कुछ लोगों का कहना है तो हमेले डुपोपाल की सेवा किस प्रकार करनी है, किस प्रकार से आप कर सकते हैं, आज की वीडियो में आप लोगों को बताया जाएगा तो जो चीजें जिसके लिए हैं उसको ही भाती हैं ग्रहस्त जीवन में मतलब जो लोग परिवार के साथ पती के साथ बच्चों के साथ रहते हैं ग्रहस्त जीवन में हैं उनके लिए नियम और बंधन नहीं होते हैं ये नियम और बंधन उनके लिए होते हैं, जो लोग साधना मार्ग उपर होते हैं, उन लोगों को नियमित रूप से नियमों का पालन करना होता है, सुबह ब्रह्म मुहूरत में उठना, इस्नान आदी करना, पूजा पाठ करना, उसके बाद ही भोजन आदी करना, लेकिन ग्र एक ब्यक्ति था उसको बहुत जादा भूग लगती थी एक दिन गुरू जी के पास गया उसने गुरू जी से बोला गुरू जी मुझे तो बहुत जादा भूग लगती है पूजा करते समय ठाकुर जी की सेवा करते समय माला करते समय भजन करते समय बस भोजन के वारे में ही स रेसानी है, भोजन करके भजन कर लो, जब सरीर को कोई कस्ट नहीं होगा, तभी आप भजन अच्छे से कर सकते हैं, यानि आपकी भूक आपके भजन में रुकावट ना बने, कहने का मतलब है भगवान को आप कभी भी किसी भी और कहीं भी किसी भी अवस्ता में याद कर सकते हैं, अगर आप जमीन पर बैट कर भजन कर रहे हैं और जमीन आपको ठंडी लगती है, तो आप बैट पर बैट कर भी भगती कर सकते हैं, अपने प्रभू को अपने ठाकुर जी को याद कर सकते हैं, कहने का मतलब है आपके सरीर को कोई बीमारी है और आप दवा खाते हैं, तब ही आपका मन भक्ती में सेवा में लगेगा, वरना तो आपका जो मन है वो भोजन के बारे में ही सोचता रहेगा. जैसे आपका स्वास्ति ठीक नहीं रहता है, और आपकी जो भी दिन जर्या है, वो सारे कार्यों को प्रभू की सेवा में समर्पित करें, अपने ठाकुर जी को समर्पित करें, आप जो भी कार्यों कर रहे हैं, वो सारे कार्यों को समर्पित करें, समर्पित करने का अतात्पर ये नहीं है, कि जब आप ठाकुर जी के पास बैट कर माला जब करें, तब करते हैं, वही आपको समर्पित करना है, मैं आपको पहले वी वीडियो में बता चुकी हूँ कि जैसे घर के जो कार्य होते हैं बच्चों को स्कूल भेजना, उनके लिए लंच बनाना, पती के लिए लंच बनाना, नास्ता बनाना और घर के सभी कार्य करना जब आप फुरसत से फ्री हो जाएं सारे कार्य करने के यानि साप सपाई करने के बाद में ठाकुर इसनान करें, फिर इसनान करने के बाद में ठाकुर जी को जगाएं, उनको इसनान कराएं, पूजा आरती करें सबसे पहला है घर परिवार की जिम्मेदारी समालते हुए जितना कर सको अपनी सुविदा अनुसार उतना ही करना है बोज नहीं वनाना है हमेल डुगोपाल की सिवा को अपना एक नियम बना लें ये जरूरी नहीं है कि भगवान के पास बैटकर ही पूजा की जा सकती है जब भी टाइम मिले जितना भी टाइम मिले तब अपने मन को अपने आपको पून समर्पित करना है अपने ठाकुर्जी को याद करना है यही आपकी पूजा है यही आपकी सेवा है यही आपका जब है यही आपका भजन है यही आपका तप है यही सब कुछ है कुछ सेकिंड के लिए ही सही आप अपने अंदर के मन से अपने ठाकुर जी को याद करोगे फिर चाहे वो आप कहीं भी हो किसी भी अबस्था में हो आप एक सेकंड दो सेकंड के लिए प्रभू को याद जरूर करें अपने मन से तो ये जरूरी नहीं है कि हम प्रभू के पास बैठ कर ही पूजा कर सकते हैं भजन कर सकते हैं रडूगोपाद की सेवा कर सकते हैं वो आप कहीं भी हो किसी भी अबस्था में हो बस आप अपने अंतरत्य मन से हिर्दय से जब उनको याद करते हैं तो वही आपकी पूजा होती है वही आपकी भक्ती होती है फिर चाहे आप नास्ता करने के बाद भजन कीजिएगा चाहे भोजन करने के बाद भजन कीजिएगा अपना भोजन करने के बाद भी यानि भजन आप कर सकते हैं सरीर भी कहेगा अब मैं भी संतोष्ट हूँ तो दोनों साथ में मिलकर भजन करते हैं अपने प्रभूका यानि चिंतन करते हैं सरीर को कोई कस्ट नहीं होगा तो ठाकुर जी की सेवा में अच्छे से मल लगेगा यानि कहने का मतलब यह है आप नास्ता करने के बाद भी भजन कर सकते हैं लड़ुगोपाल की सेवा कर सकते हैं इसलिए अगर आपको जल्दी भूक लगती है तो आप नास्ता करने के बाद भी लड़ुगोपाल की सेवा कर सकते हैं तो आपको ऐसी किसी भी बात से डरने की जरूरत नहीं है, गरस्त जीवन में रहकर भक्ती करना बहुत आसान है, प्रभू के निकट पहुँचने का बहुत आसान रास्ता है, फिर चाहे वो लडुगोपाल की सेवा हो या किसी भी भगवान की पूजा सेवा क्यों ना हो, हमार जब भी टाइम मिले ठाकूर जी को याद जरूर कीजेगा, उनकी सेवा जब आपको टाइम मिल जाए, आप अपने टाइम के अकोर्डिंग उनकी सेवा कर सकते हैं, अपने घर के कारे सारे खत्म करने के बाद, पूर करने के बाद, जब आप संतुष्ट मन से अपने ठाकू ठाकुर्दी की सेवा करेंगे तो पूर्ण रूप से आप उनको समर्पन दे पाएंगे फिर आपको घर के कार्रे की कोई चिंता नहीं रहेगी और जिस भी प्रकार से आप लड़ुगोपाल की सेवा करेंगे ठाकुर्दी की सेवा करेंगे वो आपकी सारी सेवाएं स्वीकार करेंगे क्योंकि पहला कर्टब्य होता एं हमारा घर के घरपरिवार की सभी लोगन की जो कार्द, वह पूड़ू रूप से करना, उसके बाद में जो हमें कर्दब्य सविप गए हैं इस धर्ति पर जो हमें भेजा गया है, हमारी तो पूजा और भत्ती भी वही है, हमारा कर्म वी वही है तो इसलिए लड़ुगोपाल की सेवा के लिए आप अपने मन में ज़्यादा बिचार ना लाया करें कि मैं इसनान करने में लेट हो गई हूँ या लड़ुगोपाल को इसनान नहीं करा पाई हूँ या लड़ुगोपाल के आज बस्तर नहीं धुल पाई हैं या ल आप लोगों का कोई प्रेशन है जो आपको नहीं समझ में आ रही है कोई बात लड़ों को पाल की सिवा से लेकर तो आप मुझे कमेंट के जरीए पूछ सकते हैं मैं वीडियो के तुरू या कमेंट के तुरू आपको रिपलाई जरूर दूंगी और अगर आपको वीडियो ए आप सभी को राधे राधे